तो हाल ही में सभी को अपडेट तो पता है कि एक तूफान आ रहा है जिसका नाम है जोस। और मैं आज के इस वीडियो में एक ऐसे साइट के बारे में, एक ऐसे एंड्रॉयड ऐप के बारे में बताने वाला हूँ जिसको आप यूज़ करके आप जो लाइव जो विंड का जो टेम्परेचर है, विंड कैसे जा रहा है, कौन से एरिया से फ्लो कर रहा है, स्पीड कितना है और जो अलग-अलग एक्टिविटी विंड्स के वो सब आप डिटेक्ट कर सकते हो, आप ट्रैक कर सकते हो अपने स्मार्टफोन को यूज़ करें डायरेक्टली सैटेलाइट से। तो क्या है वो एंड्रॉयड ऐप, क्या है वो ऑफिशियल साइट, आज की इस वीडियो में क्लियरली बताने वाला हूँ। तो वीडियो को ऑब्वियसली अंत तक देखो, ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सोरिन, आप देख रहे हैं SOURIN MITRA official YouTube channel. तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं अपना जो स्मार्टफोन का जो स्क्रीन है मैं उसको साइड पे शेयर करता हूँ, उसके साथ स्मार्टफोन का जो इमेज है मैं डायरेक्ट लाइव में आपको दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहला जो काम है मेरा वो है कि गूगल क्रोम को ओपन कर लेना। तो मेरा जो पैटर्न मैंने डाल दिया है और सिंपली गूगल क्रोम पे आपको एक वेबसाइट है जो मैं आपको डायरेक्टली डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, तो ऐसे जाके आप डायरेक्टली उस वेबसाइट को ओपन कर सकते हो और जिसका साइट जिसका नाम है Windy.com. तो सिंपली इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद ही ये साइट इधर ओपन हो चुका है और सिंपली आप देख सकते हो यह है साइट, साइट के स्क्रीन के ऊपर तो मैं आपको दिखा देता हूँ, यह है साइट, आप देख सकते हो, ठीक है। तो इधर आपका जो एरिया का जो मैप है वो इधर देखने को मिल रहा है और आप देख सकते हो नीचे साइड पे जो एक विंड का फ्लो, एक साइक्लोन देख सकते हो, ये है वो साइक्लोन जो आ रहा है अभी हमारे आसपास, ठीक है। तो इसका जो विंड है कौन से एरिया से फ्लो कर रहा है, कहाँ से फ्लो कर रहा है, नीचे आप देख सकते हो एक स्लाइडर है जिसको आप स्लाइड करके आप देख सकते हो कि अपने डेट के मुताबिक इस डेट पे ये विंड कहाँ पर पहुँचेगा, कहाँ तक पहुँचेगा। उसके साथ आप अपने एरियाज़ को और भी अच्छे से जूम करके आप देख सकते हो, जैसे कोलकाता, आरामबाग, दुर्गापुर और आपके आसपास के एरियाज़ को आप जूम करके देख सकते हो कि ये, ये विंड का कहाँ तक पहुँचेगा, ठीक है। तो 27 तारीख, 28 तारीख नीचे स्लाइड करके भी आप देख सकते हो अकॉर्डिंग टू your time. उसके साथ आप इसको अलर्ट मोड पे भी रख सकते हो, मतलब आप अगर इस पे रजिस्टर करते हो तो रजिस्टर करने के बाद आपको अलर्ट का एक ऑप्शन दिया जाएगा, जिससे अगर आपके आसपास ये साइक्लोन आ रहा है तो आपको 3 घंटे पहले, 5 घंटे पहले ऐसे टाइम फिट करके आप अपने खुद को अलर्ट कर सकते हो कि ये विंड आ रहा है। और इसके अंदर बहुत सारे छोटे-मोटे फीचर्स और भी हैं जो आप इसको यूज़ करते करते पता कर सकते हो। और अगर मैं बताऊँ इसके एंड्रॉयड ऐप के बारे में, तो एंड्रॉयड ऐप यूज़ करो तो यूज़ ना करो तो ही बेटर है, क्योंकि इसके एंड्रॉयड ऐप में ज़्यादा कुछ नहीं है। अगर एंड्रॉयड ऐप को इंस्टॉल भी करते हो तो यही इंटरफेस आएगा, सिंपली कुछ भी नहीं है इसमें। अगर मैं आपको एंड्रॉयड ऐप को भी मैं इंस्टॉल करके मैं आपको दिखाता हूँ लाइव स्क्रीन के ऊपर, 22 एम बी का ऐप है, ज़्यादा फीचर्स कुछ भी नहीं है। मुझे तो लग इसका जो वेबसाइट है ना, इसका वेबसाइट का ही इंटरफेस इसमें फिट किया गया है और ज़्यादा कुछ नहीं है। मैं ये एंड्रॉयड ऐप इंस्टॉल भी हो रहा है, आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो। तो मैं इसको इंस्टॉल करके जो लाइव जो एंड्रॉयड ऐप को भी यूज़ करके दिखा देता हूँ, फिर आप चाहे तो एंड्रॉयड ऐप भी यूज़ कर सकते हो, वेबसाइट भी यूज़ कर सकते हो। तो ये इंस्टॉल हो रहा है, स्कैनिंग हो रहा है।
ठीक है। और इंस्टॉल भी हो चुका है। सिंपली हम इधर से करते हैं इसको ओपन, और ओपन करने के बाद इसका इंटरफेस आ रहा है। सिंपली आपको कुछ ऑप्शंस दिए जा रहे हैं कि आप कौन से स्पीड पे देखना चाहते हो टेम्परेचर को और विंड के स्पीड को किमी पे या वीएफटी पे और एमपीपीएच, ठीक है। और इधर आपको जो लोकेशन का परमिशन पूछ रहा है ये ऐप, लोकेशन का परमिशन ऑब्वियसली आपको क्रोम को भी देना पड़ेगा, बट मैंने इन्हें ऑलरेडी दे के रखा है तो इसलिए मुझे नहीं पूछा, बट इसको आप मैं अलाउ कर देता हूँ। अलाउ करने के बाद ही देख सकते हो मेरा जो लोकेशन है इधर ऑटोमेटिक शो कर रहा है, ठीक है, कि मैं कौन से लोकेशन से बिलोंग कर रहा हूँ, आप देख सकते हो। फोकस क्या बताओ यार, डीएसएलआर से मुझे इतना प्रॉब्लम होता है ना, इसलिए मैं डीएसएलआर पे वीडियो नहीं करता। हाँ, फोकस हो चुका है। आ, देख सकते हो इधर ये स्पीड इधर शो कर रहा है, और उसके अलावा सेम जैसा इंटरफेस आपको वेबसाइट पे देखने को मिला था वही इंटरफेस इधर है, और ज़्यादा कुछ नहीं है, ठीक है। और सेम आपको वही फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे। हाँ, आप इसमें आप तुरंत इसको यूज़ कर पाओगे, नोटिफिकेशन वगैरह आपको देखने को मिलेंगे अलर्ट फीचर पे, और ज़्यादा कुछ नहीं है, सिंपली आप इसको यूज़ कर सकते हो। जैसे देख सकते हो होम के आइकन के ऊपर क्लिक किया तो मेरा इधर का एरिया टेम्परेचर कितना है, उसके साथ कब कितना स्पीड का जो विंड फ्लो हो रहा है, ये सब इधर आपको एक्स्ट्रा देखने को मिलेगा। तो जाओ इस ऐप को यूज़ करो, इस साइट को यूज़ करो, लिंक आपको डायरेक्टली डिस्क्रिप्शन में मिल रहा है, आप यूज़ करके आप अपने एरियाज़ के जो डेटाज है वो आप चेक कर सकते हो, एक्टिविटीज़ चेक कर सकते हो। तो वीडियो को अच्छा लगा तो ऑब्वियसली लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। कुछ भी सवाल है, डाउट्स है तो ऑब्वियसली कमेंट करो, मैं वीडियो को यहाँ पर खत्म करता हूँ, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल करके रखना मत भूलना। ऑब्वियसली चैनल बहुत ही ज़्यादा डाउन चल रहा है, और सब्सक्राइब करो और सपोर्ट करो। तो मैं वीडियो को यहाँ पर ख़त्म करता हूँ। जय हिंद, वंदे मातरम।